भजन सहिता अध्याय 73 सचमुच इस्राइल के लिए अर्थात शुद्ध मनवालों के लिए परमेश्वर भला है मेरे डेग तो उखड़ना चाहते थे मेरे डेग फिसल नहीं पड़ थे क्योंकि जब मैं दूस्टों का कुशल देखता था तब उन घमंडियों के विशय डाहा करता था क्योंकि उनकी मृत्य में वेदनाय नहीं होती परंतु उनका बल अटुट रहता है उनको दूसरे मनुशों की नाई कष्ट नहीं होता और मनुशों के समान उन पर भी पत्ती नहीं पड़ती इस कारण अहंकार उनके गले का हार बना है उनका ओड़ना उपद्रव है उनकी आखे चर्वी में से जलकती है उनके मन की भावनाय उमडती है वे ठट्टा मारते है और दुष्टता से अंधेर की बात बोलते है वे डिंग मारते है वे मानो स्वर्ग में बैठे हुए बोलते है और वे पृत्वी में बोलते फिरते है तो भी उनकी प्रजा इधर उधर लोटाएगी और उनको भरे हुए प्याले कासा जल मिलेगा फिर वे कहते है कि परमेश्वर कैसे जानता है क्या परमप्रधन को कुछ ग्यान है देखो ये तो दुष्ट लोग है तो भी सदा सुभागी रहे कर धन समपत्ती बटोरते रहते है निश्चे मैंने अपने रधै को व्यर्थ शुद्ध किया और अपने हाथों को निर्दोष्टा में धोया है क्योंकि मैं दिन भर मार खाता आया हूँ पर प्रति भोर को मेरी ताड़ना होती आई है यदि मैं कहता कि मैं ऐसा ही करूँगा तो देख मैं तेरे लड़कों की संतान के साथ प्रूरता का व्योहार करता जब मैं सोचने लगा कि इसमें कैसे समझूँगा तो यहां मेरी दुष्टी में अतिक कठीन समस्या थी, जब तक कि मैंने पर्मेशर के पवित्र स्थान में जाकर उन लोगों के परिणाम को न सोचा, निश्च तु उन्हें फिसलने वाले स्थाम में रखता है और गिरा कर सत्यानाश कर देता है, अहां वे शन्भर में कैसे उ समझ कर तुछ जानेगा, मेरा मन तो चिर्चिडा हो गया, मेरा अंतकरन चिर गया था, मैं तो पशु सरीका था और समझता न था, मैं तेरे संग रहकर भी पशु बन गया था, तो भी मैं निरंतर तेरे संग ही था, तुने मेरे दहिने हाथ को पकड़ रखा, तु सम्मति द देता हुआ मेरी अगुवाई करेगा और तब मेरी महिमा करके मुझको अपने पास रखेगा स्वर्ग में मेरा और कौन है तेरे संग रहते हुए मैं पृत्वी पर भी कुछ नहीं चाहता मेरे रधें और मन दोनों तो हार गए है परंतु परमेश्वर सदा के लिए मेरा यही मेरे लिए भला है मैंने रभू यहुआ को अपना शरंस्थान माना है जिससे मैं तेरे सब कामों का वर्नन करूँ